हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का मेरे YouTube channel maths by jitendra kumar में स्वागत है। आज हम B.Sc 2nd year का थर्ड पेपर स्टार्ट करेंगे, मैकेनिक्स। ठीक है, दो सेक्शन है इसके, सेक्शन ए स्टैटिक्स और सेक्शन बी डायनामिक्स। तो हम इसमें सबसे पहले स्टैटिक्स पढ़ेंगे और स्टैटिक्स का हमारा सबसे पहला जो चैप्टर है सेंटर ऑफ ग्रेविटी। तो चलिए हम सबसे पहले इसमें सेंटर ऑफ ग्रेविटी स्टार्ट करेंगे। तो चलिए पहले समझ लीजिए सेंटर ऑफ ग्रेविटी क्या होती है। ठीक है, सेंटर ऑफ ग्रेविटी की डेफिनेशन देखिए क्या होती है और समझिए सेंटर ऑफ ग्रेविटी क्या होती है। ठीक है, चलिए तो समझ लीजिए सेंटर ऑफ ग्रेविटी क्या होती है। चैप्टर हमारा फर्स्ट है सेंटर ऑफ ग्रेविटी, हिंदी में क्या कहते हैं इसको, गुरुत्व केंद्र। ठीक है, तो चलिए सबसे पहले परिभाषा देखिए इसकी सेंटर ऑफ ग्रेविटी की। तो centre of gravity, the centre of gravity of a body is a point fixed relative to the body through which the line of action of the weight of the body always passes, whatever be the position of the body, provided that its size and shape remain unaltered. तो सेंटर ऑफ ग्रेविटी जो होता है, the centre of gravity of body, किसी पिंड का, ठीक है, किसी पिंड का गुरुत्व केंद्र एक बिंदु होता है जो फिक्स्ड होता है, ठीक है, जो relative to the body through which, ठीक है, through which the line of action of the weight of the body, ठीक है, जिसकी क्रिया रेखा उस बिंदु से गुजरती है, ऑलवेज, ऑलवेज पासिस गुजरती है, what ever, ठीक है, whatever the position of the body provided that its size and shape remain unaltered. ठीक है, तो उसकी पोजीशन यानी कि कुछ भी हो, बॉडी की पोजीशन कुछ भी हो, ठीक है, provided that its size and shape remain unaltered. Unaltered होता है अनचेंज, यदि उसका जो साइज और शेप आकार है, ठीक है, वो रिमेन यदि कैसा रहता है, अनलेटर्ड। जैसे ऐसे समझिए, जैसे मान लिया हमारे पास <clears throat> ये कोई पिंड है, इसकी हमें सेंटर ऑफ ग्रेविटी देखनी है, इसकी सेंटर ऑफ ग्रेविटी क्या है। मान लीजिए टू डी है ये, मान लीजिए कोई पेज है ये, अभी तो मान, अभी तो थ्री डी है ये, ठीक है, हमने मान लिया क्या है ये, कोई टू डी के अंदर कोई ये पेज है कि ये कोई पेज है और हमने इसको किसी पॉइंट से लटका दिया। ये हमारे पास कोई पिंड है, हमें देखना इसकी सेंटर ऑफ ग्रेविटी कहाँ जाएगी, ठीक है, इसे किससे लटका दिया, किसी पॉइंट से ऐसे लटका दिया। तो इसी पॉइंट से ऐसे लटकाने पे एक इसके सामने एक धागा लटका दिया, इसके सामने क्या लटका दिया, एक धागा। तो धागा जो लटकाया वो मान लिया इस तरीके से आ गया बिल्कुल, ठीक है, फिर इसके बाद इसको किसी दूसरे पॉइंट से लटका दिया, ठीक है, इसी इस, ठीक है, मान लिया टू डी कोई पेज है मान लिया ये, ठीक है, इसको इस पॉइंट से लटका दिया, इस पॉइंट से लटकाने के बाद, ठीक है, इस पर फिर एक धागा लटका दिया यहाँ, तो ये धागा लटका दिया, तो ये मान लिया यहाँ से गुजरा, तो ये वाला कोई पॉइंट आया, मान लिया इसको इस पॉइंट से लटका दिया, इस पॉइंट से लटकाने के बाद में फिर इसके ऊपर एक धागा लटका दिया, तो इस धागे को लटकाने पे ये धागा इस तरीके से आएगा। तो जो इसकी ये क्रिया रेखा है तो एक बिंदु से गुजरती है, मान लिया यहाँ से लटका दिया इसको किसी किनारे से, तो ये यहाँ से लटका दिया, तो ये जो पॉइंट है इनकी जो क्रिया रेखा है वो हमेशा कहाँ से गुजरती है, एक पॉइंट से गुजरती है, और ये पॉइंट ही क्या कहलाता है हमारा, ये पॉइंट ही क्या कहलाता है हमारा सेंटर ऑफ ग्रेविटी। ठीक है, अभी तो देखो बुक तो वैसे ही थ्री डी है, तो सेंटर ऑफ ग्रेविटी यदि बुक की जाएगी तो बुक के अंदर जाएगी। हमने मान लिया क्या है ये टू डी है, ठीक है, टू डी के अंदर, टू डी के अंदर मान लिया कोई एक पेज है, तो इसकी जो ये क्या होगी, सेंटर ऑफ ग्रेविटी होगी। इसकी जो क्रिया रेखा जिस बिंदु से गुजरती हैं तो उस बिंदु को ही हम क्या बोलते हैं, इस बिंदु को ही क्या बोलेंगे, सेंटर ऑफ ग्रेविटी बोलेंगे। ठीक है, और इसके बाद नोट फर्स्ट पढ़िए। Note first, the centre of gravity of a body does not necessarily lies on the body itself. जो सेंटर ऑफ ग्रेविटी होती है, ठीक है, दी सेंटर ऑफ ग्रेविटी किसी बॉडी की, तो यह आवश्यक नहीं है वो किसके ऊपर हो, उसी बॉडी के ऊपर हो। जैसे मान लिया हमने कोई एक रिंग लिया, रिंग क्या मान लिया एक कड़ा लिया जिसको हाथ में पहनते हैं, ठीक है, तो ये कोई कड़ा हमारे पास है, ठीक है, तो इसकी जो सेंटर ऑफ ग्रेविटी है इस कड़े के ऊपर नहीं होने की, कहाँ पे जाएगी इसकी सेंटर ऑफ ग्रेविटी, बीच में जाएगी। तो यह आवश्यक नहीं है कि सेंटर ऑफ ग्रेविटी उसी बॉडी के ऊपर हो, उस बॉडी से कहाँ भी जा सकती है, वह बाहर भी जा सकती है। अभी मान लिया कोई हमारे पास इस तरह का कोई कर्व है, ठीक है, टू डी में कोई कर्व है, मान लिया पैराबोला है, तो सेंटर ऑफ ग्रेविटी ज़रूरी नहीं है इस पैराबोला के ऊपर ही होगी, तो वह इसकी सेंटर ऑफ ग्रेविटी कहाँ भी जा सकती है, पैराबोला से अलग भी जा सकती है। तो मान लीजिए, ठीक है, तो इसकी सेंटर ऑफ ग्रेविटी कहीं बीच में को आएगी, यहाँ को आएगी, तो ये ज़रूरी नहीं है, यह आवश्यक नहीं है कि सेंटर ऑफ ग्रेविटी कहाँ पे मिले, बॉडी के ऊपर ही हो, वह सेंटर ऑफ ग्रेविटी बॉडी से कहाँ भी जा सकती है, अलग भी जा सकती है। और देखिए नोट टू देखिए, the centre of mass, shortcut में इसको सी एम बोलते हैं, ठीक है, of a body practically coincide, coincide यानी कि संपाती होता है इट्स सेंटर ऑफ ग्रेविटी। जो सेंटर ऑफ मास है किसी बॉडी का, ठीक है, प्रैक्टिकली यानी कि संपाती होता है with its centre of gravity की। तो सेंटर ऑफ मास जो है संपाती होता है किसके, सेंटर ऑफ ग्रेविटी के। समटाइम्स The word centroid और सेंटर ऑफ इनर्शिया। तो कभी-कभी, ठीक है, जो वर्ड है सेंट्रोइड कह देते हैं और या क्या कह देते हैं, क्या यूज कर लेते हैं, centre of inertia. Centre of inertia are used in the place of centre of gravity. तो कभी-कभी सेंटर ऑफ ग्रेविटी के स्थान पे, ठीक है, क्या भी यूज़ कर लेते हैं हम, सेंट्रोइड वर्ड यूज़ कर लेते हैं या क्या यूज़ कर लेते हैं, सेंटर ऑफ इनर्शिया यूज़ कर लेते हैं। ठीक है, तो जैसे मान लिया हमारे पास कोई टू डी में एक लाइन है, एक ये लाइन है हमारे पास, इस लाइन की हमें क्या निकालनी, सेंटर ऑफ ग्रेविटी निकालनी। तो इसकी जो सेंटर ऑफ ग्रेविटी होगी, जहाँ इस लाइन के ये बिल्कुल सेंटर में होगी, बिल्कुल बीच में होगी, ठीक है, टू डी के अंदर। अभी जैसे मान लिया मार्कर की बात करें इसकी, तो इस मार्कर की जो सेंटर ऑफ ग्रेविटी है जिस पॉइंट पे, वैसे तो बैलेंस हो जाएगा, वैसे देखो बैलेंस तो ये बाहर की साइड हो, मतलब वो जो पॉइंट होगा बाहर की साइड होगा, परंतु ये थ्री डी है, मार्कर कैसा है, ये थ्री डी है, तो इसकी जो सेंटर ऑफ ग्रेविटी जाएगी मार्कर के कहाँ जाएगी, वो अंदर जाएगी। ठीक है, तो चलिए सेंटर ऑफ ग्रेविटी की डेफिनेशन है और ये नोट हैं, इनको आप सभी लोग नोट कर लीजिए। तो चलिए अब हम सीखेंगे सेंटर ऑफ ग्रेविटी किसी कर्व की कैसे निकालते हैं। ठीक है, तो सभी लोग इसको नोट कर लीजिए। ठीक है, तो जल्दी से नोट करिए। अभी हम जो सीखेंगे सेंटर ऑफ ग्रेविटी किसी आर्क की, किसी चाप की सेंटर ऑफ ग्रेविटी कैसे निकालते हैं ये सीखेंगे। ठीक है, तो सब लोग इसको नोट करिए। इसके बाद मैं मेथड बताऊंगा तुम्हें किसी आर्क की सेंटर ऑफ ग्रेविटी कैसे निकालते हैं। जल्दी से सब लोग इसको नोट कर लीजिए। तो चलिए centre of gravity of an arc, centre of gravity निकालेंगे, किसी आर्क की सेंटर ऑफ ग्रेविटी निकालेंगे, किसी चाप की हमें सेंटर ऑफ ग्रेविटी निकालनी, गुरुत्व केंद्र निकालना किसी चाप का। ठीक है, हमने मान लिया ये कोई हमारे पास कर्व है y equal to F x, ये हमने एक्स एक्सिस खींच लिया, वाई एक्सिस खींच लिया। ठीक है, ये ओरिजिन मूल बिंदु है। तो ये हमारा कोई कर्व है y equal to F x और इसकी हमने अर्क यानी कि चाप लिया कोई P Q, let P Q be an arc of the curve. हमने मान लिया पी क्यू कोई चाप है, किसका चाप है ये, of curve y equal to F x का। फ्रोम कहाँ से कहाँ तक है ये, x इक्वल टू ए से लेके x इक्वल टू बी तक है। Let x bar y bar be the centre of gravity of the arc P Q from x equal to A to x equal to B. हमने मान लिया, माना x bar comma y bar be the centre of gravity. Centre of gravity है, किसकी सेंटर ऑफ ग्रेविटी है, आर्क पी क्यू की सेंटर ऑफ ग्रेविटी है। फ्रॉम कहाँ से कहाँ तक है, एक्स बराबर ए से लेके x बराबर बी तक। तो एक्स बार किस फार्मूले से निकालते हैं, एक्स बार इससे निकालते हैं, एक्स बार बराबर, ठीक है, integral limit a to b y d s upon integral a to b d s comma y bar किससे निकालेंगे, integral a to b y d s upon integral a to b d s. अब ये डी एस क्या होता है, ठीक है, वेयर डी एस बराबर under root one plus d y by d x का whole square into d x, या डी एस बराबर under root one plus d x बटे डी वाई का whole square into d y. कब होता है ये, if the equation of the curve is in the Cartesian form. यदि इक्वेशन ऑफ जो, ठीक है, यदि इक्वेशन ऑफ the curve किस फॉर्म में है, कार्टेशियन फॉर्म में है, तो हमें डी एस ये यूज़ करना। <clears throat> तो equation of curve polar form में भी हो सकती है, पैरामेट्रिक फॉर्म में भी हो सकती है, तो उनके लिए भी लिखा देता हूँ डी एस क्या होता है। तो हम इसमें क्या कर रहे हैं, किसी आर्क की क्या निकाल रहे हैं, सेंटर ऑफ ग्रेविटी निकाल रहे हैं। कोई भी चाप दे दिया, मान लिया ये कोई चाप हमारे पास है, कहेगा इसकी सेंटर ऑफ ग्रेविटी निकाल लो, यहाँ कहीं को आएगी इसकी सेंटर ऑफ ग्रेविटी, हम मान लेंगे x bar y bar centre of gravity है। तो कौन से फार्मूले से निकालना हमें, एक्स बार वाई बार का जो फार्मूला होता है limit a to b y into d s upon integral a to b d s, और वाई बार किससे निकलेगा, integral a to b y d s बटे integral a to b d s. जहाँ डी एस इससे भी निकाल सकते हैं, under root one plus d y by d x का whole square into d x, या किससे निकाल सकते हैं, डी एस बराबर अंडर रूट डी एक्स बटे डी वाई का whole square into d y. यदि डी एस ये लेंगे तो लिमिट एक्स की लेंगे, तो ये लिमिट एक्स की होंगी यदि हमने डी एस ये लिया, और यदि डी एस का फॉर्मूला ये लगाया तो लिमिट किसकी लेंगे, वाई की। ठीक है, तो ये कब है, यदि इक्वेशन ऑफ the curve किस में हो, कार्टेशियन फॉर्म में हो, और यदि पोलर फॉर्म में हो तब देखिए डी एस क्या होता है, और यदि पैरामेट्रिक फॉर्म में हो तो तब देखिए डी एस क्या होता है। चलिए पहले तुम लोग इसको नोट कर लीजिए, इसके बाद में डी एस, ठीक है, पोलर फॉर्म के लिए डी एस बताऊंगा, पोलर फॉर्म के लिए डी एस क्या होते हैं, और डी एस यदि कोई इक्वेशन किस में है, यदि कोई इक्वेशन, ठीक है, यदि कोई इक्वेशन पैरामेट्रिक फॉर्म में है तो उसके लिए भी बताऊंगा कि डी एस क्या यूज़ करते हैं। जल्दी से चलिए इतना नोट कर लीजिए, ठीक है।
तो यदि इक्वेशन किसमें हो, पोलर फॉर्म में हो, तो डी एस बराबर हम यूज़ करते हैं, डी एस बराबर under root R square plus D R बटे डी थीटा का whole square into D theta, या डी एस बराबर under root R square D theta बटे डी आर का whole square plus one into D R. तो ये डी एस कब यूज़ करेंगे, यदि इक्वेशन ऑफ the curve किसमें दी हुई होगी, पोलर फॉर्म में। पोलर फॉर्म तुम जानते हो आर में और थीटा में रिलेशन होता है। और जो कार्टेशियन फॉर्म होती है, जो इससे पहले थी, कार्टेशियन फॉर्म क्या होती है, एक्स में और किसी इक्वेशन हो, किसी इक्वेशन का एक्स में और वाई में रिलेशन होता है, तो उसको हम क्या बोलते हैं, उसकी उस कर्व की कार्टेशियन फॉर्म बोलते हैं, ठीक है। और इसके बाद ठीक है, लास्ट में देखिए डी एस हम यूज़ करेंगे अंडर रूट डी एक्स बटे डी टी का whole square plus D Y by D T का whole square into D T. तो ये कब यूज़ करेंगे, if the equation of the curve is in the parametric form. यदि इक्वेशन ऑफ कर्व किसमें दी हुई होगी, पैरामेट्रिक फॉर्म में दी हुई होगी, तो डी एस हम ये यूज़ करेंगे, ठीक है। तो चलिए सभी इनको नोट कर लीजिए, ठीक है, जल्दी से सब लोग इनको नोट कर लीजिए। चलिए, तो ये नोट कर लिया होगा तुमने। इसके बाद हम इसमें इसके एग्जाम्पल्स, ठीक है, नेक्स्ट टाइम पे इसके एग्जाम्पल्स करेंगे। इसके बाद मैं तुम्हें थोड़ा इन्फॉर्मेशन दे दूं, ठीक है। ये जो बुक है मैकेनिक्स की बुक, ठीक है, सारे लेक्चर तो इसके यूट्यूब पर नहीं आते, कुछ ही एक दो लेक्चर मुश्किल से जो भी आएंगे वो यूट्यूब पर आएंगे, ठीक है। तो ये जो बुक है हमारी एप्लीकेशन पे चलेगी, एप्लीकेशन पे मतलब स्टार्ट भी हो गई है, ठीक है। तो इसकी जो एप्लीकेशन का जो हमारा एप्लीकेशन का नाम है Pcm guru एप्लीकेशन है हमारा, ठीक है, Pcm guru एप्लीकेशन है। इसको प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं, या इसका एप्लीकेशन का जो लिंक है वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी दे दिया जाएगा, या वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो ये B.Sc 2nd year का हमारा थर्ड पेपर चल रहा, इसमें हमारी जो बुक चलेगी वो कृष्णा प्रकाशन की बुक चलेगी, ठीक है, कृष्णा प्रकाशन की बुक चलेगी। और जो कंप्लीट कोर्स करा जाएगा इसका, ठीक है, मैकेनिक्स का जो टोटल कोर्स कराया जाएगा वो सारा एप्लीकेशन पे कराया जाएगा, लाइव क्लासेस होंगी इसकी, ठीक है। तो ये एप्लीकेशन पे स्टार्ट भी हो गया है, ठीक है। तो एप्लीकेशन पे भी ये स्टार्ट हो गया है। तो जो फीस होगी पर बुक वो मात्र कितनी होगी, बारह सौ रुपये पर बुक। अभी तक देखिए डिफरेंशियल इक्वेशन ठीक है, डिफरेंशियल इक्वेशन हमने कंप्लीट कर दी है बैच में, डिफरेंशियल इक्वेशन। और इससे जो पहले पेपर है हमारा लीनियर अलजेब्रा एंड मैट्रिसेस, तो उसमें भी मैट्रिसेस कंप्लीट हो गई है, तो इसके आ, केवल उसमें अलजेब्रा बचा हुआ है, तो अलजेब्रा भी हमारा बैच में चल रहा है, दूसरा बैच चल रहा है, वो सब एप्लीकेशन पे चल रहे हैं। तो एप्लीकेशन पे अभी तक हमने क्या क्या कंप्लीट कर दिया इसमें, ठीक है, डिफरेंशियल इक्वेशन सारी कंप्लीट हो गई। फिर भी यदि कोई भी डिफरेंशियल इक्वेशन के लेक्चर लेना चाहता है, ठीक है, तो वो सारे लेक्चर एप्लीकेशन पे ही सारे सेव हैं, तो उनको देख सकते हैं, वहाँ पे एप्लीकेशन पे देख सकते हैं। और यदि किसी को लीनियर अलजेब्रा एंड मैट्रिसेस की भी बुक लेनी, उसमें अभी केवल मैट्रिसेस कंप्लीट हुई, ठीक है, अभी क्या चल रहा है उसमें लीनियर अलजेब्रा स्टार्ट किया उसमें, तो उसके भी यदि आपको लेक्चर लेने हो या उसकी सारी वीडियोस देखनी हो तो उसको भी, उन बुक को भी आप परचेज़ कर सकते हैं। और मैकेनिक्स तो अभी स्टार्ट ही करी है, ठीक है, तो एप्लीकेशन पे इसकी कुछ लेक्चर हो गए हैं मैकेनिक्स की, ठीक है, तीन चार लेक्चर हो गए हैं। जो इसका टाइम है मैकेनिक्स का, सुबह नौ बजे लाइव चलती है, ठीक है। जो मैकेनिक्स वाली बुक है कृष्णा प्रकाशन की बुक चलेगी ये, और लाइव चलेगी सुबह नौ बजे पर, ठीक है, सुबह नौ बजे लाइव चलती है ये। तो जिसको भी ये बुक का कोर्स परचेज़ करना हो वो सभी एप्लीकेशन डाउनलोड करिए Pcm guru, ठीक है। तो एप्लीकेशन का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया जाएगा, या आप सीधा जाके प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। जो फीस होगी पर बुक वो कितनी होगी, मात्र बारह सौ रुपये पर बुक होगी। और इसको कंप्लीट होने में जो टाइम लगेगा लगभग, ठीक है, लगभग ढाई से तीन महीने लग जाते हैं कंप्लीट होने में। तो ये लगभग तुम्हारी, ठीक है, सब एग्ज़ाम से पहले ही कंप्लीट हो जा हो जाती है। लगभग एग्ज़ाम जो होते हैं तुम्हारे मार्च के आसपास होते हैं, मार्च अप्रैल में जाके स्टार्ट होते हैं, ठीक है। तो चलिए आज के लिए इतना ही, बाकी नेक्स्ट टर्न पे, ठीक है। अभी मैं और भी इसके अभी यूट्यूब पे कुछ एग्जांपल्स कराऊंगा, यूट्यूब पे ही कराऊंगा अभी, ठीक है। तो जिसको भी लाइव लेक्चर लेने हो, जिनको भी लाइव लेक्चर लेने हो तो वो एप्लीकेशन डाउनलोड कर लीजिए नौ बजे, ठीक है, लाइव लेक्चर होते हैं उसके एप्लीकेशन पे, ठीक है। तो okay, thank you very much. बाकी ठीक है, अभी इसके कुछ लेक्चर्स आएंगे, मैं अभी कुछ लेक्चर डालूंगा इसके यूट्यूब पे, ठीक है। तो चलिए, जिसको भी कोर्स परचेज़ करना हो वो इस नंबर पर व्हाट्सअप मैसेज कर लेंगे, nine six nine zero two two four four eight eight, ठीक है। इस पर आप कोर्स परचेज़ करने के लिए व्हाट्सअप मैसेज करेंगे, ठीक है। तो जिसको भी कोर्स लेना हो वो अपना नाम लिख के, अपना बीएससी का कौन सा ईयर है वो लिखना, अपनी यूनिवर्सिटी का नाम लिखना, ठीक है। तो आप इस नंबर पे व्हाट्सअप कर देना, तो आपको व्हाट्सएप पे ये क्यूआर कोड दे दिया जाएगा, उस क्यूआर कोड पे आपकी फ़ीस सबमिट हो जाती है। तो आपको फ़ीस सबमिट करने के बाद में उस जैसे फ़ीस सबमिट करोगे तो उसका स्क्रीनशॉट आप मुझे व्हाट्सएप पे भेज दीजिए, तो हमारी टीम है वो उसको देखेगी जो तुम्हारा, ठीक है, जो भी तुम फीस जमा करोगे तो टीम उसको चेक करके तुम्हें बैच में ऐड कर लेगी, ठीक है। तो चलिए बाकी नेक्स्ट टर्न पर करते हैं, ठीक है। Okay, thank you very much.